Hi, this is Sanju Yadav and welcome to my channel kalakaar dot net. आज हम लाइन ड्राइंग टेक्निक्स की लास्ट टेक्निक स्क्रबल से रिलेटेड एक इमेज ड्रॉ करेंगे और फिर हम उसमें देखेंगे लाइट टू डार्क टोन हम स्क्रबल के थ्रू कैसे देते हैं। स्क्रबल से रिलेटेड इमेज बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक लाइट इमेज ड्रॉ कर लेनी चाहिए, जस्ट आउटलाइन एक ड्रॉ कर लेनी चाहिए ताकि हमें स्क्रबलिंग करने में आसानी रहेगी। जैसे आईब्रो में स्क्रबलिंग हमें डार्क करनी है क्योंकि वो पोर्शन डार्क होता है तो वहाँ पे हमें ज़्यादा स्क्रबलिंग करनी होगी डार्कनेस दिखाने के लिए। और जो पोर्शन हमें उठा हुआ या फिर जिस पे लाइट पड़ रही है उसमें हमें स्क्रबलिंग कम दिखानी होगी। जैसे हमने एक फिगर ड्रॉ कर लिया, अब जहाँ पे लाइट है मतलब वहाँ पे कम स्क्रबल दिखेगा और जो जो पोर्शन डार्क है वहाँ पे हम ज़्यादा स्क्रबलिंग करेंगे। तो जैसे ये वाला पोर्शन उठा हुआ है तो यहाँ पे हमने लाइट स्क्रबल किया है और इस वाला पोर्शन में हमने डार्क स्क्रबल किया क्योंकि यहाँ पे बहुत डार्कनेस दिखानी है हमें इसलिए।
Hatching, cross hatching, stippling और स्क्रबल सेम टेक्निक है, सारी टेक्निक सेम है, सिर्फ उसको करने का मेथड अलग है। जैसे हैचिंग में हम पैरेलल लाइन के through light to dark tone दिखाते हैं, क्रॉस हैचिंग में पैरेलल विद क्रॉस लाइन के थ्रू, स्टेपलिंग में हम डॉट के थ्रू और स्क्रबल में हम स्क्रबलिंग के through light to dark tone दिखाते हैं। ये जस्ट एक टेक्निक है, इसमें मेथड अलग अलग है, टेक्निक एकदम सेम है। लाइन ड्राइंग टेक्निक की क्लास मैंने आपकी इसलिए ली थी क्योंकि basic नॉलेज पता होनी चाहिए। ये आपको पता होना चाहिए कि लाइन ड्राइंग टेक्निक्स में क्या-क्या चीज़ें होती है, कौन-कौन से मेथड से हम ड्राइंग कर सकते हैं। इसलिए मैंने आपकी ये लाइन ड्राइंग की टेक्निक ली थी। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको लाइटिंग इफ़ेक्ट से रिलेटेड एक क्लास दूंगी और देखते हैं लाइटिंग इफ़ेक्ट्स में हम क्या-क्या सीखते हैं। आज की क्लास यहीं तक। Thank you so much.